Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस अब बहुत ही कम टाइम बचा है, बिल्कुल क्रूशियल टाइम आ गया है। आज 22 है और छः दिन बाद 28 को सब, सभी लोगों का, आप सभी लोग जो देख रहे हैं उनका Lower pcs का Mains है। तो जिन भी कैंडिडेट्स का Lower pcs का Mains है, मैं सभी को पहले तो ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगा कि ऑल द वेरी बेस्ट, कि आप लोग अपनी तैयारी बहुत अच्छे से करते रहें, आपका पेपर बहुत अच्छा हो। अब बात यह आती है कि क्या हम तरीके अपनाएँ जिससे कि हमारा पेपर अच्छा हो। कुछ जो आपने चीज़ें पढ़ी हैं, बेसिकली चीज़ें तो आपको वही लिख के आनी है जो आपने पढ़ा है, और लिख कर भी सभी लोग आएंगे। अब बेसिक बात यह आती है कि कौन क्या लिख के आ रहा है, कैसा लिख के आ रहा है, उस चीज़ों पे थोड़ा सा वेरिएशन होगा, उन सब चीज़ों के ऊपर बात करेंगे कि हम, हम क्या TRICKS अपनाएं, किस तरीके से काम करें, किस तरह से लिखें, थोड़ा उन चीज़ों के ऊपर ध्यान देते हैं, उस, उस चीज़ों के ऊपर देखते हैं। तो पहले सबसे पहले सवाल ये बनता है कि हम कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट करें। तो मेरा आपसे कहना ये है कि दोनों के दोनों पेपर हमें पूरे पूरे अटैम्प्ट करने हैं। पहले पेपर में ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे, ट्वेंटी के ट्वेंटी अटैम्प्ट करने हैं, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। अब बात ये आती है कि तीन घंटे के अंदर इसे कैसे हो पाएगा, तो उसको आप समझने की कोशिश कीजिए, इसके पीछे की मैथ्स समझिए कि हमारे पास अगर बीस सवाल हैं, हमें एक सौ अस्सी मिनट में है। अब देखिए एक सौ अस्सी मिनट हमारे पास पूरे नहीं मिलेंगे, क्योंकि उसमें से हमें कुछ टाइम जो फॉर्मेलिटीज़ होती हैं उनको फिल करने में लग जाता है। तो मैं मान के चलता हूँ कि हमको वन सिक्सटी मिनट्स मिल रहे हैं सॉल्व करने के लिए पेपर को। बीस क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो आठ मिनट में एक क्वेश्चन हमें सॉल्व होगा, तो ट्वेंटी एट ज़ा वन सिक्सटी, यानी कि हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपके पास आठ मिनट हैं। तो ये ध्यान रखिए कि आपको बीस के बीस सवाल करने हैं और हर सवाल सात से आठ मिनट में, किसी सवाल में अगर सात मिनट लगे हैं तो किसी में हो सकता है आपको नौ, नौ मिनट लग जाएँ। ऐसे करके आठ आठ मिनट में हमें पूरा पेपर करना है, जिससे कि हमारे सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट हो पाएँ। एक भी क्वेश्चन छूटेगा तो उसके वजह से थोड़ी सी आपकी प्रॉब्लम हो सकती है कि आप मेरिट में आ पा रहे हैं या नहीं आ पा रहे हैं। देखिए क्योंकि लिख के सब आएंगे, लेकिन कौन कैसा लिख के आएगा उससे थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा। ट्राई कीजिएगा कि सभी क्वेश्चंस में आप कुछ फ्लो चार्ट बना पाएँ, कोई डायग्राम्स बना पाएँ, क्योंकि डायग्राम होगा, फ्लो चार्ट होगा, उससे आंसर में एक अलग ही एम्फेसिस पड़ता है, एक अलग ही एक अलग ही प्रभाव पड़ता है, जिसके वजह से मार्क्स अच्छे मिलते हैं। तो इसलिए डायग्राम्स बनाना बहुत ज़रूरी है, तो डायग्राम ज़रूर बनाएं। geography का क्वेश्चन है तो ज़रूर डायग्राम बनाएं, इसमें पक्का डायग्राम बनेगा। हिस्ट्री का क्वेश्चन है तो हिस्ट्री क्वेश्चन में भी आप डायग्राम बना सकते हैं। इंडिया का मैप बनाएं और उसमें जिस चीज़ का सवाल पूछा गया है, मान लेते हैं क्विट इंडिया मूवमेंट पर सवाल पूछा है या नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पर सवाल पूछा है, चंपारण सत्याग्रह पर सवाल पूछा है, तो उसको, उस एरिया को, जब चंपारण कहाँ है, बिहार में है, तो वो बिहार का रीजन आप अगर शो कर देंगे तो उससे आपका जो आंसर होगा वो और भी ज़्यादा एनहांस होगा। देखिए बाकी सभी लोग तो आंसर लिख के आएंगे, नॉर्मली आंसर लिख के आएंगे प्लेन, लेकिन अगर आप वो इंडिया का मैप बना देंगे तो यानी कि आप एग्जामिनर को ये शो करना चाह रहे हैं कि आपकी जो समझ है वो औरों से बेहतर है, या हम ये कह सकते हैं कि हमारी इस सब्जेक्ट में बेहतर समझ है कि चंपारण कहाँ पे है, अहमदाबाद कहाँ पे है, खेड़ा कहाँ पे है, अगर इसके ऊपर सवाल बनता है तो। geography के ऊपर सवाल बनता है तो geography के ऊपर आपको डायग्राम्स बनाने ही बनाने हैं, क्योंकि geography के लिए डायग्राम्स बनाने बहुत ज़रूरी हैं। यानी कि अगर हम चार्ट्स बनाते हैं, फ्लो चार्ट बनाते हैं या फिर हम डायग्राम्स बनाते हैं तो उससे हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है हमारे आंसर को एनहेंस करने में, अच्छे मार्क्स लेने में। तो एक तो आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, डायग्राम्स बनाने हैं, चार्ट्स बनाने हैं, ये आप करना है। पैनिक नहीं होना है, कोई क्वेश्चन नहीं आता। देखिए आप अच्छी बात इसमें क्या है कि इसमें आपके पास क्वेश्चन प्रिंट होके आएगा और हर क्वेश्चन के बाद आपको स्पेस मिलेगा। तो यानी कि आपको ऐसा नहीं है कि आपको आपने फर्स्ट पहले फर्स्ट क्वेश्चन कर दिया, फिर सेकंड क्वेश्चन कर दिया, फिर टेंथ कर दिया, ऐसा आपको करने की ज़रूरत नहीं है रैंडमली, क्योंकि हर क्वेश्चन के बाद स्पेस होगा, हर क्वेश्चन छपा हुआ आएगा। तो आप जिस भी पेपर को पलटेंगे वहाँ पे जो क्वेश्चन होगा आप उसको कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पे आगे पीछे होने की गलती नहीं होगी आपसे, क्वेश्चन नंबर मिस्टेक होने की भी गलती नहीं होगी, क्योंकि क्वेश्चन नंबर गलत लिखने पे नेगेटिव मार्किंग होती है, ये कमीशन ने अपने नोटिफिकेशन में दे रखा है Lower pcs के। तो यहाँ पे मुझे उम्मीद है कि क्वेश्चंस क्योंकि छपे हुए आ रहे हैं, क्योंकि जो उन्होंने सैंपल निकाला था कुछ टाइम पहले, वो सैंपल डिस्कस भी किया था आपके साथ, तो उसमें जब क्वेश्चन छपे हुए आएंगे तो आपकी वो जो एरर है वो यहाँ पे नहीं होगी। तो एक वो अच्छी बात है आपके लिए, उसमें आपको टेंशन नहीं है। ट्राई कीजिए कि पेपर अगर किसी क्वेश्चन के लिए दो पेपर हैं, इसके पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ ये वाली चीज़ कि अगर दो पेपर हैं तो कोशिश कीजिए कि दोनों के दोनों पेपर में आपका आंसर आए। लेकिन यहाँ पे हम ये कहेंगे कि सिर्फ क्वांटिटी से मतलब नहीं है, क्वालिटी से भी मतलब है। ऐसा नहीं है कि आपने क्वांटिटी तो दो पेज भर दिए लेकिन उस आंसर में कुछ क्वालिटी ना हो, तो ऐसी गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। आपके आंसर में क्वालिटी भी होनी चाहिए और क्वांटिटी तो मैटर करती ही है। अब बात आती है कि आंसर लिखें कैसे। आंसर लिखने का आप सब लोगों ने तरीका देख लिया होगा, सब लोगों ने प्रैक्टिस कर ली होगी, लेकिन फिर भी ध्यान रखें कि आंसर को हमेशा इंट्रो, बॉडी और कंक्लूजन वाले फॉर्मेट में ज़रूर लिखें। Mains में आंसर लिखने का, कमीशन में आंसर लिखने का यही तरीका है जो एक अप्रोप्रिएट माना जाता है। अगर आप डायरेक्ट आंसर स्टार्ट करेंगे तो उससे क्या होगा कि एग्जामिनर समझ नहीं पाएगा कि, या डायरेक्ट आंसर ख़त्म कर देंगे तो भी एग्जामिनर नहीं समझ पाएगा कि आप कहना क्या चाह रहे हैं। तो शुरू में दो तीन लाइन में एक इंट्रो दें, फिर बीच में पॉइंट्स में बॉडी दें और लास्ट में दो तीन पॉइंट्स में कंक्लूजन दें। ये फॉर्मेट जरूर बना के रखिएगा सभी लोग। अगर आप ये अपनाएंगे तो इससे आपका आंसर और भी अच्छा हो जाएगा। बाकी आ, और चीज़ें तो मैं आपको क्या ही बताऊँ कि जैसे कि जैसे पेन होते हैं, ये सब चीज़ें होते हैं, ये सब आपको मैंने कई बार बता चुका हूँ कि ब्लू पेन और ब्लैक पेन ही चलेंगे, जेल पेन नहीं चलेंगे, बॉल पेन नहीं चलेंगे। तो ये सब चीज़ें आपको पता है ऑलरेडी। आप एडमिट कार्ड्स आप लोगों ने निकाल लिए होंगे, उसमें ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं। बस ज़रा ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन सारे करके आने हैं, पैनिक नहीं करना है, समय का ध्यान रखना है कि आठ मिनट के अंदर सभी क्वेश्चंस करने हैं। हर क्वेश्चन के लिए आठ मिनट आप मान के चलिए ऑन एन एवरेज, इसमें आप करके आएंगे। किसी में आपको कम आता होगा हो सकता है, और किसी में आपको ज़्यादा आता होगा। जिसमें आपको ज़्यादा आता है वहाँ पे आपके साथ ये दिक्कत है कि आप क्या छोड़ें और क्या लिखें। तो उसके लिए मैं उम्मीद करता हूँ आपने आंसर राइटिंग प्रैक्टिस की होगी, जिससे कि आपको ये अंदाज़ा होगा कि आपको क्या लिखना है। लेकिन फिर भी आप अच्छे से अपना आंसर लिखें। जिसमें आपको कम आता है उसमें घबराना नहीं है, जितना भी आता है लिख के ज़रूर आना है। क्वेश्चन खाली नहीं छोड़ के आना है, पेज खाली नहीं छोड़ के आना है। आप कुछ भी लिख के आएंगे, हो सकता है आपको आधा नंबर मिले, एक नंबर मिले, दो नंबर मिले, कुछ तो मिलेगा। अगर आप छोड़ के आ जाएंगे तो आपको एक भी नंबर नहीं मिल पाएगा। इसलिए जितना आता है उतना ज़रूर लिख के आएँ, क्वेश्चन छोड़ के मत आएँ। बाकी ऑल द वेरी बेस्ट। कोई भी आपका डाउट है, कोई भी आपका सजेशन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर देना। कोई भी आपका डाउट आएगा तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं उसको आपको आंसर दे दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.